नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी हर साइज के One Tucks Blouse की कटिंग एंड स्टिचिंग। तो देखिए One Tucks Blouse बनाना बहुत सरल है और इसमें हमें एक ही टक्स डालना है। इसकी फिटिंग भी बहुत अच्छी आती है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम अस्तर की कटिंग करेंगे, उसके बाद जो हमारा ये साड़ी का कपड़ा है इसकी कटिंग करना है। साड़ी के कपड़े में लेस दी गई है, पाइपिंग है, तो इसको हम निकाल लेंगे और इसको आधा आधा करके लगाएंगे। तो देखिए सबसे पहले हमें अस्तर का कटिंग करना है। तो यहाँ पे हम अस्तर को देखेंगे कि इसकी जो चौड़ाई और लंबाई कैसे है। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से इसकी जो चौड़ाई है वो काफ़ी है। यहाँ पे चौड़ाई है वो है सत्रह इंच। तो सबसे पहले देखिए हर साइज में हमें क्या करना है, जैसे हमारी चेस्ट है बत्तीस, तो हम यहाँ पर सोलह इंच पे एक निशान लगा लेंगे। अगर हमारी चेस्ट है छत्तीस तो अठारह इंच पे लगाएंगे। इस तरीके से हमें चेस्ट का निशान लगाना है। ये तो हमने चेस्ट का निशान लगा दिया यहाँ तक, जितनी भी हमारी चेस्ट है उतना हमें निशान लगाना है। और फिर उसके बाद हमें गुंजाइश लेनी है, तो गुंजाइश हमें कम से कम तीन इंच की लेनी है। तो देखिए हर साइज में आपको कपड़े को दोनों को बराबर करके रखना है और फिर इस तरीके से निशान लगाना है। तो लंबाई देखिए आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, चौदह इंच की भी ले सकते हैं, पंद्रह इंच की भी ले सकते हैं, लंबाई आप अपने हिसाब से लें। फिर हम यहाँ पे शोल्डर की बात करेंगे तो देखिए अगर हम डीप गला बनाएंगे तो आपको हर साइज में पाँच या साढ़े पाँच इंच के शोल्डर रखने एकदम फिक्स रहेंगे। अगर आप चालीस चेस्ट का बना रहे हैं तो साढ़े पाँच इंच रखें, अड़तीस चेस्ट का बना रहे हैं तो साढ़े पाँच इंच, और छत्तीस चेस्ट का बना रहे हैं तो यहाँ पे आप पाँच इंच के शोल्डर रख सकते हैं। ये कंधे गिरेंगे नहीं और गला इसका डीप बनेगा। और यहाँ पे हम आरोमल की बात करें तो आरोमल देखिए चालीस चेस्ट वाले लें यहाँ पे छह इंच, अड़तीस चेस्ट वाले भी छह इंच लें, बत्तीस चौंतीस वो लें साढ़े पाँच इंच के आरोमल, बत्तीस और चौंतीस साढ़े पाँच इंच। तो हर साइज में हमें इसी तरीके से थोड़ा कम करना है और ज़्यादा करना है। तो यहाँ पे जैसे मैंने आपको बताया आधा इंच की यहाँ पे हम ऐसे हर साइज में गोलाई देंगे। अब यहाँ पे हम गले की चौड़ाई लेंगे, वो हम ज़्यादा नहीं लेंगे, दो इंच की गले की चौड़ाई। गले की लंबाई हम हर साइज में छः इंच का रख सकते हैं गला। अगर आप ज़्यादा लंबा रखना चाहें तो साढ़े छः इंच का रख लें। इस तरीके से हम गले की जो बंद वाली साइड है वहाँ पे हमें निशान लगाना है। गले का खुली वाली जो साइड है यहाँ पे हमें आरोमल का निशान लगाना है।
पीछे का गला आप अपनी मर्जी से रख सकते हैं, क्योंकि मैंने शोल्डर इसके एकदम बराबर बताए हैं। डीप गला बना सकते हैं इसका, आप 10 इंच का भी गला रख सकते हैं, 11 इंच का भी रख सकते हैं। दोनों पल्लर हमारे बराबर हैं, लंबाई में भी और चौड़ाई में भी। इसमें हमें ज़्यादा नहीं कुछ करना। अब देखिए अस्तल की जो चौड़ाई है वो मैं आपको बता दूं। यहाँ पे अस्तल की चौड़ाई है हमारी 17 इंच। तो कपड़े को हमें डबल करके रखना है। ये डबल है, एक बार और इसको डबल करेंगे। तो यहाँ पे देखिए हम इसकी लंबाई लेंगे, वो लेंगे जैसे हम 6 इंच की बाजू बना रहे हैं तो हम 1 इंच ज़्यादा लेंगे, तो यहाँ पे हम 7 इंच ले रहे हैं। अब बाजू की कटिंग करना है हमें, तो यहाँ पे लेंगे हम 3 इंच। आप 4 इंच भी ले सकते हैं। देखिए कुछ लोग सवाल करते हैं कि कभी आप 3 इंच लेते हैं, कभी 4 इंच। तो यहाँ पे बाजू के शेप की बात करते हैं, जो फिटिंग आती है, तो यहाँ पे हम अगर 4 इंच ले रहे हैं तो उसकी भी अच्छी फिटिंग आएगी। यहाँ पे हमने मोरी की कटिंग नहीं की है क्योंकि इसमें हमें गुंजाइश ज़्यादा रखनी है। तो हमारी जो मोरी है वो 14 इंच की है, तो 7 इंच पे हम यहाँ पे ऐसे निशान लगाएंगे। ये हमारी गुंजाइश रहेगी 1.5 इंच की, 1.5 इंच हमारी यहाँ पे गुंजाइश रहेगी। अब देखिए हमने पट्टी को निकाल लिया जो हमारी साड़ी के कपड़े में लगी हुई थी, तो इसको हमें आधा आधा करके लगाना है बाजू पे। अब यहाँ पे देखिए हमें इसको डबल करके रखना है इस तरीके से, जो साड़ी का कपड़ा है। तो देखिए यहाँ पे हम अपना पीछे का पल्लर रखेंगे और यहाँ पे रखेंगे हम अपना आगे का पल्लर। अब देखिए पीछे के गले की लंबाई हम यहाँ पे 9 इंच की रखेंगे और पीछे हम प्लेट इस तरीके से निशान लगा लेंगे। ये बीच में हमारी ये प्लेट आएगी पीछे की, और इसकी लंबाई हम 5 इंच की रखेंगे। ये हमारा साड़ी का कपड़ा है और अस्तल का हमें टक्स डालना है। सबसे पहले आधा इंच हम यहाँ पे कटिंग का निशान लगाएंगे, उसके बाद हमें टक्स का निशान लगाना है। तो टक्स का निशान लगाएंगे हम यहाँ पे हर साइज में दस इंच पे या साढ़े नौ इंच पे। उसके बाद जो भी हमारा फिटिंग का कपड़ा है वो निकाल लेंगे। तो जैसे हमारा चालीस है तो दस इंच पे निशान लगाएंगे फिटिंग का, छत्तीस है तो नौ इंच पे, बत्तीस है तो आठ इंच पे। तो यहाँ पे जैसे हमारा बत्तीस चेस्ट है तो आठ इंच पे हमने फिटिंग का निशान लगा लिया। उसके बाद हमारी ये प्लेट आएगी, वो आएगी चार इंच पे। बस हमें यहाँ पे एक ही प्लेट डालनी है इस तरीके से। तो अगर आप चाहें तो इसको बैक हुक भी बना सकते हैं, अगर आप आगे का हुक्का बनाना चाहें तो आगे का हुक्का भी बना सकते हैं। अगर आप इसकी स्टिचिंग नहीं जानते हैं तो आप प्लीज़ चैनल में देख लें, इसमें स्टिचिंग कुछ ज़्यादा नहीं है, बस एक प्लेट डालनी हमें गहराई में और बाकी सब सिंपल है। तो अगर आप पे स्टिचिंग नहीं आती है तो प्लीज़ आप हमारे चैनल में देख लें, मैंने बहुत आसान और सरल तरीके से स्टिचिंग भी बताई है। अब यहाँ पे जो ये कपड़ा बचा हुआ है इसमें से हम बाजू निकालेंगे। अब देखिए काफ़ी कपड़ा बचा हुआ है तो यहाँ पे हमें इसको ऐसे रखना है, क्योंकि साड़ी की जो कपड़े की चौड़ाई होती है ना वो कम है, तो इसको ऐसे डबल करके रख लेंगे और इसको रखेंगे ऐसे। यहाँ पे जुड़ा हुआ है, बाकी ये सिंपल है। और ये हमारा आगे का पल्लर है, तो इसको हमें ऐसे करके रखना है। इसके बाद इसको ऐसे रखना है और इसको ऐसे रखना है। सबसे पहले तो हम इसको जोड़ेंगे, सिलाई लगाएंगे यहाँ पे पूरे पे, फिर हम इसमें एक टक्स डालेंगे और ये हमारा पीछे का पल्लर है और यहाँ पे ये हमारी बाजू है। अगर आप इसकी स्टिचिंग सीखना चाहते हैं और कुछ आप सीखना चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट करके जरूर बताएं, तो हम आपके कहने पे वही वीडियो बनाएंगे जो आप सीखना चाहते हैं। तो आशा करते हैं आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है। अच्छी लगी है तो प्लीज मेरी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और जो भी नए लोग हैं वो हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।